Uttar Pradesh mausam samachar में आप सभी का एक बार फिर स्वागत है। मौसम की लेटेस्ट खबर पाने के लिए तुरंत सब्सक्राइब करें LHTV India को और आपके जिले की मौसम की जानकारी चाहते हैं नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। चलिए देखते हैं कैसा रहेगा आज पूरे uttar pradesh में मौसम का हाल। mausam samachar में आपको बता दें कि यूपी में एक बार फिर से बारिश और वज्रपात हो सकता है। वहीं बीते कुछ समय से कुछ जिलों में हल्की बरसात हुई। मौसम विभाग ने इसको लेकर अब फिर अलर्ट जारी कर दिया है। कुछ दिनों तक सामान्य रहने वाला मौसम अब फिर बिगड़ सकता है। मौसम विभाग ने वज्रपात और ओले गिरने को लेकर अलर्ट जारी कर दिया है। वहीं राजधानी lucknow समेत कुछ जिलों में हल्की बरसात हुई, कहीं धूप खिली तो कहीं हल्के बादल नजर आए। हालांकि पूर्वा हवा चलने से तापमान में गिरावट नहीं हुई। आने वाले दिनों में प्रदेश में कहीं हल्की तो कहीं ज्यादा बारिश हो सकती है। कुछ जिलों में ओले गिरने को लेकर मौसम विभाग ने अलर्ट जारी कर दिया है। आपको बता दें यूपी में लगातार मौसम बदलता जा रहा है। फरवरी के महीने में जब जनता को ठंड से राहत मिली तो बारिश ने दस्तक दे दी। बीते 24 घंटों में पूरे uttar pradesh का मौसम फिलहाल गड़बड़ रहा। कहीं कहीं छिछला से मध्यम कोहरा भी छाया रहा। आइए देखते हैं कि आज के लिए मौसम विभाग ने क्या लेटेस्ट भविष्यवाणी जारी की है। वहीं राजधानी lucknow में पारे का बढ़ना जारी है। दिन की तुलना में रात का तापमान तेजी चल रहा है। वहीं तीखी धूप के बीच अधिकतम तापमान 1 डिग्री सेल्सियस की बढ़ोतरी हुई और ये 26.6 डिग्री सेल्सियस रहा। रात का पारा 11.2 डिग्री सेल्सियस पहुंच गया। वहीं इसकी बीते कुछ समय की अपेक्षा ये 2.9 डिग्री सेल्सियस अधिक था। वहीं आज फिर मौसम विभाग ने प्रयागराज, वाराणसी, चित्रकूट समेत uttar pradesh के कई इलाके ऐसे हैं जिनमें अब फिर बारिश के साथ ओलावृष्टि होने को लेकर मौसम विभाग ने आशंका जताई है और बताया है कि कई जिले ऐसे हैं जिनमें ओले गिरे भी हैं। मौसम विभाग के मुताबिक यूपी में कई जगहों पर अब फिर गरज चमक साथ झमाझम बारिश होने की संभावना मौसम विभाग जता रहा है। इसके साथ ही ओले भी गिर सकते हैं। वहीं अगर बात करें कल की तो प्रदेश में आकाशीय बिजली गिरने के साथ बौछारें पड़ने की संभावना है। वहीं अगले 24 घंटे के बाद मौसम फिर सामान्य हो जाएगा। आंचलिक मौसम विज्ञान केंद्र के वरिष्ठ वैज्ञानिक अतुल कुमार सिंह के मुताबिक फिलहाल बादल छाए रहने के आसार हैं। लगातार 3-4 दिनों तक ऐसे ही मौसम खराब रहेगा। अगले 24 घंटे लगातार झमाझम बारिश हो सकती है। वहीं पूरे उत्तर भारत में मौसम का मिजाज अब फिर बदलने वाला है। मौसम विभाग के अनुसार मध्य और पूर्वी भारत में अगले कुछ दिनों के दौरान गरज चमक साथ हल्की से मध्यम वर्षा होने की संभावना है। वहीं uttar pradesh समेत बिहार, झारखंड और पूर्वी यूपी में ज्यादा बारिश होने की ज्यादा संभावना है। वहीं बारिश के साथ छिटपुट ओलावृष्टि होने की भी संभावना है। मौसम विभाग के अनुसार उड़ीसा में बारिश होने की संभावना है। वहीं दक्षिण पश्चिम और पूर्वी uttar pradesh में ज्यादा बारिश हो सकती है। वहीं अगर बात करें वो कौन कौन से जिले हैं जिनमें मौसम विभाग ने अब फिर हल्की ओलावृष्टि को लेकर अलर्ट जारी कर दिया है, तो आपको बता दें चंदौली, चित्रकूट, गाजीपुर, जौनपुर, कौशाम्बी, बांदा, मिर्जापुर, प्रयागराज, संत रविदास नगर, सोनभद्र, वाराणसी और इसके आसपास के इलाकों में मौसम विभाग ने हल्की ओलावृष्टि को लेकर अलर्ट जारी कर दिया है। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी। मौसम की ताज़ा तरीन ऐसी खबरों को जानने के लिए हमारे YouTube channel LHTV India को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।